हेलो दोस्तों मैं सहरों मली का आप से भी का टोपिक स्टेडिय में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज रीजिनिंग की वीडियो में हम देखने वाले हैं रीजिनिंग के 10 महत्पून परसन 10 अलग-अलग चैप्टर से तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट रहने वाली है तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर सबसे पहले कर दीजे और वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास नहीं जा रहे हैं अभी RPF SI Constable के एक्जाम चल रहे हैं मैं लगतार वीडियो अप्लोड कर रहा हूँ आपके पास वीडियो सायद नहीं पहुँच पा रही है क्योंकि बहुत कम बच्चे वीडियो को देख पा रहे हैं तो वीडियो को अपने दोस्तों तक भी सेर किया करें जब भी वीडियो को देखें और इसे लाइक भी कर दिया करें ताकि नेक्स टाइम आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए बहुत ही अच्छ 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 कोशन कराने वाला हूँ और अगर आप चाते हैं लगतार आपको रीजिनिंग की मैथ की, करंट अफेर की, ओनलाइन टेस्ट की वीडियो मिलती रहे तो नीचे रेड कलके बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन कर लीजिगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुचने स्टार्ट हो जाएंगे तो चलिए जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं पहला कोशिन है और यार वीडियो को जरूर लाइक कर देना ठीक है तो यहाँ पहला कोशिन है एक बड़ ट्राई करिये और उसके बाद मैं बताता हूँ कि कैसे करना है बहुत है अच्छ थी अच्छ है कोडिंग यहाँ पर दिखे M जो है M लिखा है M से पहले L आता है उसके बाद में N आता है यानि कि M के पहले वाला word और उससे बाद वाला word यानि कि minus 1 और plus 1 वाली coding इसमें चल रही है अगर A की बात करें तो A में भी आपका वही है A से पहले वाला और बाद वाला A से पहले Z आता है और बाद में B आता है फिर उसी तरीके से आपको M को देखना है M से पहले आपका M आता है M से पहले और बाद में O आता है तो उसी तरीके से आपका यह हो गया तो आप समझ गयोंगे अभी कि इसमें coding चली क्या है कितने बच्चों ने इसका right answer किया था वो मुझे comment box बताइगा और और अच्छे तरीके समझने के लिए यहाँ पे समझेए M से पहले minus 1 और plus 1 किया गया यानि कि minus 1 L और plus 1 N कर दिया गया तो उसी तरीके से आपको O बोय में करना है बोय में आप B से पहले क्या आता है A आता है और बाद में C आता है तो इस तरीके से A C एक code बन गया B के लिए O के लिए क्या code बनेगा N और P N पहले आ जाता है P बाद में आता है कि बोए के लिए कोड कैसे बना है ACNPXZ ठीक है तो चलिए नेक्स कोशन पर चलते हैं फटा फट कोशन को देख लेते हैं सारे के सारे कोशन वो कराने वाला हूँ जिस पैटरन के एक्जाम में पूछे जा रहे हैं नेक्स कोशन है आपका जलती से ट्राइ करिए सोर यार इसका तो मैंने आंसर ये आपको बता दिया चलिए कोई बात नहीं इसको पैटरन में बता देता हूँ कि किस तरीके से करना होता है निमलिकित अक्सा सरंखला के नीचे दिये के विकलपों में से सरंखला के लुप्त अक्सरों की सही करम को ग्याद कीजे अब जब भी ये वाली सीरीज आपको देखने को मिलती है तो सबसे पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए कि इनको काउंट कर लीजे कैसे काउंट करना है यानि कि जो आपके खाली स्थान दे रखे उनको भी काउंट करना है जो अलफबेट दिये हैं उनको भी काउंट करना है अब ये बारा है बारा में आप पेर कैसे बनाएंगे या तो तीन तीन के चार बनाएंगे या चार चार के तीन पेर बनाएंगे पर 12 में जादेतर मतलब जो चांसिस होते हैं वो 3-3 के 4 पेर बनने के होते हैं ठीक है क्योंकि 12 जो नंबर हो छोटा है अगर 15 की बात की जाए 18 की 20 की इनमें फिर बड़े पेर बनने स्टार्ट हो जाते हैं ठीक है तो यहाँ पर अभी हम 3-3 के पेर बनाते हैं यनि की 3 पहले इस तरीके से 3 हमने यह बना लिया 3 हमने यह बना लिया 3 हमने यह बना लिया और 3 यह बच गया तो यहाँ पर अगर मैं देखू इसको करने का तरीका इसमें T है लास्ट में इसमें भी T है इसमें C है बीच में इसमें भी C है इसका मतलब बीच में देखिए कोई एक वर्ड आ रहा होगा जो बीच में आ रहा है जैसे एस में आ रहा है तो यहाँ पे C-A-T और C-A-T आपका बन जाएगा तो जैसे यहाँ पे बनाई रखा है पहले से मैंने हल कर दिया यह गलती से इसी पेज पर होगे नेक्स पेज पर क है तो आपके समझ में आ गया होगा कोई प्रोब्लम नहीं है मतलब कोष्छन का पेटरेन समझ में आना चाहिए बाकी आंसर पता चलीगा कोई दीक्टत नहीं तो इसको भी तो कैसे कर ना को आपको पता चल गया चले कोशन नंबर 3 पे चलते हैं त्पर चलेंक को हुगasa वाला है अब डारेक्षन वाला भी das Frank इंटरेस्टिंग है इसको भी देख लेते राजेस warrant पूर में जाता है तो देखें आप इसे पहले राजेस को एक किलोमेटर पूर्व में चला देते हैं तो भाई देखिएẩ पूर्व यह वाली direction होती यह डारेक्षट को पैस्टिंप ब जाएगा concept कभी बतलब गलत नहीं मुड़ोगा ठीक है ना जब भी कोशन में दिया होगा कि किस डायक्शन मुड़ना आप उसी डायक्शन में मुड़ोगे जिस डायक्शन में कोशन ठीक है तो एक किलोमेटर आप पूर की ओर चल दिएए यहां तक तो कोई प्रोब्लम नहीं है ना सब कर लेंगे फिर वह 5 km दक्शिन में जाता है तो यह तो यार दक्शिन वाला यह तो डाक्शन वाले कोशन हो गया पूरा का पूरा पूरस में लेफ्ट रैट नहीं आया तो फिर कभी कर लेंगे लेफ्ट रैट का या फिर मैं लिंक दे दूँगा नीचे डिस्केप्शन बोक्स में किलोमेटर चल कर अंत में 9 किलोमेटर उत्तर की ओर जाता है फिर वो पूर की ओर चलता है पूरो आपकी यह वाली डियक्शन हो जाएगी तो यहां तक चलता है उसके बाद वो 9 किलोमेटर उत्तर की ओर जाता है तो यहां इसके बाद उत्तर कौन सी डियक्शन हो जाएगी यह तो इसमें 9 km वो चल देगा ठीक है भई यही तो बोलाया ना 9 km उत्तर की ओर जाता है अब प्रारमिक बिंदू से कितनी दूर है तो यह आपको बताना है दोस्तों आप यह बताईए यह इस तरीके से घुम के आया है तो आप क्या इसे ऐसे थोड़ी पलस करोगे कि अब कितनी दूरी पर है जब भी पूछा जाता है कि वो अब प्रारमिक बिंदू से कितनी दूरी पर है तो आप वहाँ से डारेक्ट लाइन देखते है कि यहाँ पे वो चला स्टार्ट किया था यहां पे फोंच गया तो इनके बीच में डारिक्ट लाइन कौन सी ड्रोव सकती है तो यह वाली याइन जो है डौरयक डौ रहा हिस तरीके से देखका है कि कित्रे डिस्तेंस यहां क्या कर सकते है इस लाइन का मैं मिला दू तो यह क्या बने गया आपका यहां पे यह वाली आपको distance पता है यह वाली पता है यह आपको निकाल लिए तो यहां पे आप पाइतरग्रस लगा सकते हैं यही question important है direction में otherwise direction के questions बहुत easy होते हैं chapter मैंने पूरा complete करा रखा है आपको अगर आपने नहीं देखा है तो सभी के link नीचे description box में द कितना होगा तिन given practice सब्सक्राइब तो 9 से पांच से 5 को minus कर दूए तो 9 में बचनेगा 4 तो 4 किलोमेटर आपकी यह वाली होगी तो तीन यह चार आपको सीधा सीधा पाइथगर उने कि तीन कि इसका इसका स्क्वेडाये आप का स्क्वेड़्ुजास हो जाएगा और I Cafed आंसर आगया है 5 km यह वाले डिस्टेंस कितनी है 5 km इस दि राइट आंसर आचा करता हूं कि कोशन अच्छे समझ में आ गया होगा अगर समझ में आ रहा है तो लाइक करते जाईएगा ठीक है अगर नहीं आता है कोई भी कोशन तो कमेंट बोक्स में बता सकते हैं नेक्स कोशन पर मूव करते हैं और हाँ देखिए मैं आपको पहले बताना भूलिया था RPF SI के लिए online test available हो गये हैं नीचे description box में link है अगर आप serious aspirant है serious candidate है selection लेना ही चाहते हैं अच्छे से आपने त्यारी कर रखी हैं तो यह 20 test है हिंद इंगलिस दोनों language में आप इसे laptop, computer, mobile जहीं पे भी आप खोलेंगे उसी पे चल जाएगा 199 रुपे के test थे अभी आपके लिए 50 रुपे का discount दे दिया है अगर आप इसको अभी खरीदते हैं तो यह code भरिएगा तो आपको यह test 1500 रुपे में मिल जाएगा तो फटा-फट इसको खरीद के practice करना start कर दीजे दिन में 2-3 test लगाईएगा क्योंकि practice तभी होगी जब आप यह test खरीद के practice करना start करेंगे जब जैसे online exam होता है उसी pattern पे बनाए गए है ठीक है तो next आपका देखिए question है यह sitting arrangement का ठीक है भई तो sitting arrangement का बहुत ही अच्छा important question है आर्पे पैसाई में questions पूछे जा रहे हैं तो ध्यान से देखेगा आप बहुत ही interesting रहने वाला है बहुत कुछ चीख जाएंगे इस question से यहाँ पे बोला जा रहा है च्छे व्यक्ति तास खेल रहे थे गोपाल और कृष्णा आमने सामने थे और दोस्तों यहाँ पे जो मैंना आपको पता ना SI वाला टेस्ट इसमें नीचे constable कभी है यूपी पुलिस कभी है सारे टेस्ट मिल जाएंगे ALPCBJ2 के लिए भी है तो आप बस जाके देख लीजेगा तो यहाँ पे च्छे व्यक्ति तास के लिए थे गोपाल और कृष्णा आमने सामने थे कृष्णा जो है मोहन के बाई और तथा गिरद के दाई और था ठीक है गिरधर के गिरधर है ठीक है सोरी गिरधर के दाई और था तो यहाँ पे क्या करेंगे गोपाल और कृष्णा को आमने सामने बैठाएंगे अब गोपाल और कृष्णा के कहां पे बैठाएंगे अगर तो देखे किस तरीके से बैठेंगे देखे किर्सना को अगर मैं यहां पर बैठाऊंगा तभी मोहन के बाई और गिर्दर के दाई और आएगा और गोपाल इसके सामने हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास चार सिटे एक दम से फिक्स कर दिये तो यह ध्यान देने वाली बात होती है कहीं बार क्या होता है कि आप कोशन की पहले लाइन से पढ़ना से स्टर्ट कर देंगे त Hindu करना वैसे यह धोधा सा अब कोश्चन को रीड कर हे पहले ठीक है ना गिरदर के दायों और तथा मोहन के मुरली के बाई और बैठा था टीक है लेकिन खेल तो यह आपका हो गया सारे के सारे यहां पर बैट गए हैं नेक्स्ट यहां पर बोला जा रहा है लेकिन खेली के सुरुवात के 30 मिनट बाद यानि की 30 मिनट के बाद मुर्ली और मोहन तथा गिर्धर और कृष्णा ने परस पर अपना इस्थान बदल लिया तो अब इस्थान बदलने वाली कंडिशन किस किस के साथ में एक मोहन सोरी मुर्ली और मोहन के बीच में गिर्धर और कृष्णा के बीच में मुर्ली और मोहन जब इस्थान बदलेंगे तो यह कहां पर आ जाएंगे देखे मुर्ली यहां पर चला जाएगा और मोहन यहां पर आ जाएगा या फिर नेक्स्ट में बोला जा रहा है तो इस्थान बदल लिया तो किस ने बदला है गिरदर और कृस्ण भी आपस में जब बदलेंगे तो कि यहां पर दूसरे वाले डिग्राम में देखेगा किरिष्णा यहां पर आ और यहां पर गिर्दर इसके साइड में आ जाएगा ठीक है न भई तो यह हो गया दूसरे वाला यानि कि बैठे तो इस तरीके से थे बड़ बाद में चेंजिस करने के बाद में यह वाला हो गया अब यहां पर देखते हैं कोशन में पढ़के निमिन में से किसने अपना इस् नहीं बदला था यानि कि पहले का राइट आंसर गोपाल हो जाएगा ठीक है भई कोशन नमबर टू यहां पर लिखा है इस्थान परिवर्तित के परिवर्तन के बाद मनोवर किसके ठीक दाई और बैठा था तो देख लीजे किसके ठीक दाई और बैठा था मनोवर मोहन के दाई और बैठा था ठीक है ना तो यहां पर आपका हो जाएगा राइट आंसर मोहन ठीक है यह मनोवर जो है मोहन के दाई और बैठा था तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा भई यह हो जाएगा मोहन ऐसे करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा कोशन नमबर थ अंसर स्धान परिवरतन से पहले गोपल किन दो वेक्तियू के बीच बैठा था यहाँ पर यह تم देख!, और नोहर के बैठा था , यहाँ पर रयट आंसर आपका मौली और सो assignments तो यह था, आपका सिटिंंग से कोशंवेंट का कोशंवेंद्ग, आप دОबरे से एक बारखुद से करके देखिए इस टाइब के कोशन नहीं अग्जाम में आ रहा है जिन में तीन से चार कोशन होता है। फिर एक कोशन वाला भी आ जाता है कि कौन किसके साइड़ां बैठा है। मतलब कि आपको पूरा यह कोशन दे जिए और सिरु एक ही कोशन इसमें पूछा। तीन चार भी पूछ ले जाते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा बड़ा सा कोशन करा है ताकि आपको थोड़ा सा जादा समझ में आ जाए, ठीक है, कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बोक्स में पूछ सकते हैं, नेक्स कोशन पर चलते हैं, एक नेक्स कोशन है आपका वेंड तीनों को सो किया गया हो, तो यहां पर जैसे बी आपका हो जाएगा बिलकुल रोंग, डी हो जाएगा बिलकुल रोंग, शी और डी में, कौना है और को आउन चानज से बतागे गाए यह आप समझ में आगए गए ना, क्यों यह रोंग होола कियांगे, उक्तिक है ठीक है तो यहां पे अगर मैं बात करूं option A की तो option A right answer रहेगा क्योंकि सभी के सभी अंदर वाला पिता वाला वाइन डियाग्राम हो जाएगा सभी पिता पुरूस होंगे सभी कोष्ण आ रहें कोडिंग कोडिंग से जा और आपका बलर स्रwe πडक चलता है चोड़ा है कोशिस करें जित करें कोशन बहुत इजी है किसी और rising के तस्वीर की और इंगित करते वे अजीत ने कहा, वह मेरी मा की पति जो सबसे पहलі मा के पति तक ही चलते बहुत समझे, बिल्कुर सीधा सीधा सा है, अजीत, अजीत की मा, यहाँ बोला, अजीत की मा का पती की मा की पुत्री, यानि कि जब अजीत की मा होगी, और उसकी पुत्री होगी, तो यह अजीत की बहन हो जाएगी, और अजीत की बहन, और यह इसकी मा है, तो यह इसका पिता हो जाएगा एक बार और समझ लीजे यहां पर कोशन में बोला गया है मेरी मा के पती मेरी मा के पती नहीं यानि कि उस के पिता अजीत के पिता फिर बोला गया है मा की मा की पुत्री पती की मा यानि कि उसकी दादी की पुत्री यानि कि जब उसके पिता है और जो पिता की मा की पुत्री होगी तो उसकी बहन हो जाएगी और पिता की बहन जो होती है वो बुऻ लगती है तो यह आपका कोण हो जाएगा अजीद की बुऻ हो जाएगी तो यहाँ पर रैट आंसर उप्षन सी हो जाएगा तो बहुत ही आसान सा कोशन था आशे करता हो की समझ में आ गया होगा next question पर जलते हैं next आपका question है यह वाला ठीक है इसमें analogy का question है analogy के और coding decoding के बहुत सारे question पूछे जा रहे है series के भी questions पूछे जा रहे हैं तो इसको करना कैसे भाई यह देख लिजिए देखिए यहाँ पर c को को जो लास्ट में था उसको first में लिए जो भी समय ठातिया इस तरीच से भी M से N, N से O, O से P, फिर next में आपका P लिख दिया P से Q, Q से R, R से S तो वैसे आपको यहाँ पे करना है E, F, G H लिखा है, तो H वैसे लिखना है फिर I, J, K लिख देना है I, J I, J, K, तो यानि कि देख लिए H, I, J, K कौन सा हो जाएगा, option A, इस तरीके से लिखा गया है next आपका question है यह वाला, try करिए, क्या रहेगा इसका right answer वो comment box में बतीएगा तो इस question में आपका क्या चल रहा है देखे, इस question में है आपका opposite वाला, यानि कि A का opposite Z होता है B का Y होता है, और C का X होता है, वैसे आपका D का W होता है, E का आपका V होता है, और F का आपका U होता है तो W, V, U is the right answer, देख लीजे, यह option कौन सा हो जाएगा